नमस्कार दर्शकों, मैं रितेश गुप्ता एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं। दर्शकों, भारत देश की बात करें तो भारत देश में हर इंसान अपनी काबिलियत को पहचानता है। बात पुरुषों की करें या महिलाओं की करें, आज दोनों कंधे से कंधा मिलाकर चल रहे हैं। महिलाओं की पर्टिकुलर बात करें तो वो पुरुषों से आगे निकलने की कोशिश भी कर रही हैं और उसमें सफलता भी हासिल कर रहे हैं। आज मैं आपकी मुलाकात करवाने जा रहा हूं शिवानी मन्हास से। जी हाँ, कैप्टन शिवानी मन्हास से, जिन्होंने हाल ही में जो है एक हिस्ट्री रची है। जी हाँ, सिलिकॉन वैली ऑफ यूएसए से सिलिकॉन वैली ऑफ India में जो सबसे लॉन्गेस्ट फ्लाइट है उसकी उड़ान भरी है, उसको कामयाबियों तक लेकर गए हैं और सेफली जो है उसको लैंड करवाया है।
Welcome करो, पारी शारी करो कुछ।
आइए मुलाकात करवाते हैं कैप्टन शिवानी मन्हास से। शिवानी जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
Thank you so much, my pleasure to be here.
Shivani ji, आपने एक हिस्ट्री रची है, आप महिलाओं की इंस्पिरेशन बन चुकी हैं और ख़ासकर Jammu Kashmir का आपने नाम रोशन किया है। तो दर्शकों की जानकारी के लिए बता दिया जाए कि जिस तरह से आपको हाल ही में याद होगा कि सबसे ऊंची फ्लाइट में जो है शिवानी मन्हास और इनके साथ तीन इनके कैप्टन साथी जो हैं उन्होंने इतिहास रचा है और चारों की चारों महिलाएं थीं, फीमेल थी। एक हिस्ट्री रचने में जो है इन्हें कामयाबी मिली है। नॉर्थ पोल इन्होंने क्रॉस किया है। कैसा एक्सपीरियंस रहा?
वेल, बहुत ही ज़्यादा एक्साइटिंग एक्सपीरियंस था। Uh, जब हम फ़्लाइट के लिए प्रिपेयर कर रहे थे हमको नहीं पता था कि ये इतनी बड़ी uh, चीज़ हम करने जा रहे हैं। आई थिंक वो रियलाइजेशन नहीं था जब तक हमारी फ़्लाइट कंप्लीट हुई और हम बैंगलोर में लैंड किए। I think that's when I saw कि इतने सारे लोग थे, एवरीबडी वाज अपलॉडिंग, लोग फूल लेके आए थे। तो I think I have never experience something like this. बहुत ही ज़्यादा खुशी हुई थी।
जब भी हम कोई एग्ज़ाम देते हैं हमारी प्रिपरेशन पूरी होती है, लेकिन कहीं ना कहीं माइंड में एक डर भी होता है, नर्वसनेस भी होती है। लेकिन जैसे जैसे हम एग्ज़ाम्स के क्वेश्चंस जो हैं वो सॉल्व करना शुरू करते हैं तो हमारा कॉन्फिडेंस जो है वो बढ़ता है। तो फ्लाइट का भी इसी तरह का एक्सपीरियंस था?
एब्सोल्युटली। एक्चुअली सी हमारी जॉब ऐसी है because it's such a high risk job, यहाँ पे एरर का कोई स्कोप नहीं है। uh, इसलिए हमारी ट्रेनिंग बहुत ज़्यादा थरो होती है। इसके लिए I would like to thank Air India का टीम, हमारी ट्रेनिंग, फ़्लाइट ऑपरेशंस, लाइसेंसिंग, सब ने जो प्लानिंग की है फ़्लाइट की, I we had full confidence कि uh, एक साल से इस फ़्लाइट की प्रिपरेशन चल रही थी। एक एक्साइटमेंट तो रहता ही है, बट डेफिनेटली एक सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप कुछ करने जा रहे हैं जो पहले हुआ नहीं है, तो आप कुछ ऐसी चैलेंजेस फेस कर सकते हैं जिनके बारे में आपको पहले से पता नहीं है। तो वो वो रियलाइजेशन ज़रूर था डेफिनेटली।
पर्टिकुलर इसी फ्लाइट की बात करते हैं, नॉर्थ पोल से जब आपने क्रॉस किया तो क्या इसके प्रोसेस में क्या होता है, कोई स्पेशल परमिशन होती है? और जिस तरह से अगर हम फ्यूल की बात करें, अगर ये रूट हम लेते हैं तो इससे हम काफ़ी फ्यूल जो है वो भी बचा सकते हैं।
जी, स्पेशल uh, ट्रेनिंग होती है, स्पेशल क्लासेस होते हैं। All of us had to do special training for this. इस रूट में क्या है, जब आप पोलर रीजन में हैं, स्पेशली जब आप डाइवर्जन की प्लानिंग करते हैं, बिकॉज फ़्लाइट की जब आप प्लानिंग करते हैं तो ज़्यादा पार्ट फ़्लाइट प्लानिंग में होता है इमरजेंसी का। तो जब आप ग्राउंड पे होते हैं ज़्यादातर आप ये प्रिपरेशन करते हैं कि अगर यहाँ पे कोई इमरजेंसी हुई तो आप कहाँ जाएंगे, क्या करेंगे, कौन सा एयरपोर्ट पे लैंड करेंगे, उस एयरपोर्ट पे फायर फैसिलिटीज़ क्या है, रनवे कितना है, यू नो हॉस्पिटल्स कौन से हैं उस शहर में, लैंग्वेज कौन सी बात करते हैं, रनवे खुला है या नहीं, timings, day, so these are things जो प्रेपरेशन में हम करते हैं ऑन ग्राउंड, बिकॉज एक बार हवा में कुछ इमरजेंसी होती है तो टाइम नहीं होता है सोचने का, ये सब प्रेपरेशन हम पहले करते हैं। सो, इस फ़्लाइट के लिए ये सब स्पेशल चीज़ें थी बिकॉज ज़्यादातर एयरपोर्ट स्नो कवर्ड हैं, वहाँ पे यू नो हॉस्पिटल्स नहीं है, ज़्यादातर जगहों पे रनवेज अवेलेबल नहीं है, uh, काफ़ी रनवेज बंद है बिकॉज विंटर टाइम है। Um, जैसे आप लैटिट्यूड्स पे ऊपर जाते हैं, हायर लैटिट्यूड्स पे जाते हैं, ओजोन जो लेयर है uh, उसका जो इफ़ेक्ट है बहुत ज़्यादा होता है जी। तो uh, ये एक बहुत बड़ा फैक्टर है इन फ़्लाइट्स के लिए बिकॉज uh, हमें रेडिएशन को एक्सपोजर भी ज़्यादा होता है। तो हम मॉनिटर करते हैं स्पेस वेबसाइट्स पे कि रेडिएशन का लेवल क्या है आज के दिन। एक लेवल होता है, उससे ऊपर अगर आपके रेडिएशंस हैं उस दिन के एक्सपोजर तो आप फ़्लाइट्स नहीं कर सकते हैं, it's not safe. So there are lot of things like this. हम पोलर सूट्स कैरी कर रहे थे इस फ़्लाइट के लिए, हमारे पास दो पोलर सूट थे फ़्लाइट में, ये तीस किलो के सूट्स होते हैं। इन केस हम वहाँ कहीं लैंड करें तो आपको वो सब पहन के बाहर निकलना है। सो, ऐसी काफ़ी सारी छोटी छोटी इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं जो फ़्लाइट प्रिपरेशन में हमने की थी इस फ़्लाइट के लिए।
कभी मन में ऐसा ख्याल आया कि आपके जो साथी हैं वो मेल मेंबर होने चाहिए या एक व्यक्ति मेल होना चाहिए, ऐसा कुछ मन में आया था आपकी टीम में या आपको?
Uh, बिल्कुल भी नहीं। जब भी मुझे फ़्लाइट मिलती है, specially every year women's day पे हम फ़्लाइट करते हैं ऑल वुमेन क्रू की। I think those are my best flights of the year. मैं बहुत ज़्यादा एंजॉय करती हूँ। We really enjoy ourselves and we are trained so well. हमें इतनी uh, अच्छी ट्रेनिंग मिलती है एयर India से एंड माई फ्लाइंग स्कूल से that there is no there is no hesitation कि फ़ीमेल है या मेल है। बट ऑनेस्टली स्पीकिंग मैं फीमेल मेंबर्स के साथ फ्लाई करना बहुत ज़्यादा पसंद करती हूँ because I really enjoy being you know with the all female crew. It feels really amazing to be you know with females.
तो क्या पैसेंजर्स में भी एक्साइटमेंट थी?
पैसेंजर्स बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थे। इनफैक्ट uh, बहुत सारे पैसेंजर्स जब हम एयरपोर्ट पहुँचे तो हम uh, कुछ पैसेंजर्स हमारे पास आए, उन्होंने बताया कि उन्होंने टिकट ख़रीदा है सिर्फ uh, मतलब उन्हें कुछ काम नहीं है, कहीं जाना नहीं है, they just want to be a part of this flight because उन्हें पता है ये बहुत हिस्टोरिकल फ्लाइट है, just to become part of the history उन्होंने टिकट्स खरीदी थी। बहुत सारे पैसेंजर्स एक्साइटेड थे कि uh, चार लड़कियाँ you know captains हैं, तो इसलिए लोग खुश थे। Um, कुछ पैसेंजर्स बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थे क्योंकि उनको डायरेक्ट फ़्लाइट मिला है San Francisco से बैंगलोर, और बच्चे एक्साइटेड थे because वहाँ पे हमें फ़्लाइट पे नॉर्दर्न लाइट्स दिखने वाली थी, you know aurora borealis, वो जो नॉर्दर्न लाइट्स बहुत लोगों की बकेट लिस्ट में होता है, नॉर्वे जाना, वहाँ जाके विंटर्स में वो लाइट्स देखना। सो हमने वो फ़्लाइट में अपने you know अपने कंफर्ट में बैठ के अंदर कॉकपिट में we could see the lights outside. So ये सारी चीज़ें थी, अलग अलग रीजंस थे जिसके लिए पैसेंजर्स एक्साइटेड थे एंड uh, जिसको जो जो एक्सपीरियंस करने आया था उनको वो मिला है।
शिवानी जी, एविएशन इंडस्ट्री के अलावा और हॉबी की पर्टिकुलर बात करें, क्या क्या हॉबीज़ हैं आपकी?
वेल, क्रिएटिवली uh, मेरा थोड़ा इंटरेस्ट काफ़ी ज़्यादा था, तो मैं बचपन में बहुत ज़्यादा आर्ट्स में बहुत इंटरेस्टेड थी। तो अभी भी कभी मैं अगर फील uh, करती हूँ कि मुझे कुछ आउटलेट देने की ज़रूरत है तो मैं पेंटिंग्स करती हूँ। मेरे you know मैं कलर्स और पेंट्स हमेशा ख़रीद के रखती हूँ, जब मेरा मन करता है, फ्री टाइम होता है तो मैं हमेशा वो निकालती हूँ और कुछ पेंटिंग करने लग जाती हूँ।
इस वक्त मेरे साथ हैं कैप्टन शिवानी के फादर, आइए उनसे मुलाकात करवाते हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका, अपना नाम बताइए।
मेरा नाम शमशेर सिंह मन्हास।
तो सर, मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ, जब आपको पता लगा कि आपकी बेटी इतनी बड़ी फ़्लाइट जो है उसकी उड़ान उड़ाने वाली है, तो मन में क्या ख्याल आ रहा था और उसके बाद कितना प्राउड आपने फील किया?
हाँ, उन दिनों मैं श्रीनगर था, तो it was snowing and it was known to me that she is going to fly from US from to Bengaluru, and it was great moment when I just heard from the news that she is going to uh, make a history. For a father, you can believe it was amazing moment for me, and I thought uh, that my mission of my life is complete now. Parents को अपने बच्चों पे पूरा भरोसा करना चाहिए। They should have no doubt on their children, special girl child, और they must invest in their education and career. That's my message to all the parents.
तो भवानी जी, कितनी प्राउड मोमेंट थी आपके लिए?
Was really proud moment. Like obviously इसने मुझे पहले ही बता के रखा था कि फ़्लाइट लेने वाली है, but when she came back, जो इसका रिसेप्शन हुआ, ऑब्वियसली टीवी में आ रहा था, तो मैंने पेरेंट्स को बुलाया, मैंने दिखाया। So we really proud. Like हमने कभी सोचा नहीं था कि शील बी ऑन टीवी, मतलब इतनी जल्दी इस उम्र में। तो it was really proud moment for all of us.
जैसे ये फ्लाइट शिवानी लेने वाली थी तो उस वक्त मन में कुछ विचार आ रहे थे?
विचार थोड़े तो आ रहे थे कि होपफुली शी सेफ, मतलब बढ़िया से फ़्लाइट हो जाए तो बढ़िया रहेगा। ये तो ऑब्वियसली ये तो ख्याल आता ही है, but I knew she she could do it because उसका एक्सपीरियंस बोलता है या फिर उसने मेहनत की है, उसका नॉलेज सब कुछ उसके पास। I know she had the capability, तो मतलब सक्सेसफुल ही होगा। So I was very confident.
मैं तो हर समय उसके साथ ही रही ना, जब ट्रेनिंग की है मैं पाँच साल तक उसके साथ रही हूँ। बचपन से जब भी कुछ भी करती थी तो लगता था कि ये कुछ करेगी। एक्साइटिंग सबसे इसमें ये था कि जो बात इसने ठान ली वो करनी करनी है।
तो दर्शकों, आपने देखा कि किस तरह से एक Jammu की बेटी ने नाम रोशन किया है, ना केवल Jammu Kashmir का बल्कि पूरे भारत का नाम रोशन किया है, अपने पेरेंट्स का नाम रोशन किया है। एक छोटे से गांव अकलपुर से शिवानी की पैदावार हुई, उसके बाद वो आज वर्ल्ड में जो है अपना नाम कमा चुकी हैं। यही कहना चाहेंगे कि बाकी पेरेंट्स भी शिवानी की तरह जो है अपने बच्चों को सपोर्ट करें, प्रमोट करें, ताकि वो भी Jammu Kashmir का नाम रोशन कर सकें, आपका नाम रोशन कर सकें, भारत का नाम रोशन कर सकें। इसी के साथ हमारी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त, फिर मिलेंगे। नमस्कार।